Good morning all of you. सुबह हो चुकी है और सब जा चुके हैं अपने अपने काम पे। कोई स्कूल गया है तो कोई गया है ऑफिस। तो चलिए हम भी अपने काम पे लग जाते हैं। तो आज मैं कुछ स्पेशल बनाने वाली हूँ, तो उसकी तैयारी हमें सुबह से करनी होगी, तब जाके हम उसको शाम को एंजॉय कर पाएंगे। तो आज मैं बनाने वाली हूँ तुअर टोठा। तुअर टोठा गुजरात मेहसाणा की बहुत ही फेमस डिश है और इस डिश का मेन इंग्रेडिएंट्स है हरा लहसुन। हरा लहसुन तो सर्दियों में ही मिलता है, तो ये डिश सर्दियों में ही बनती है। तो चलिए बनाते हैं तुअर टोठा। तो तुअर टोठा बनाने के लिए हमें यहाँ पे चाहिए तुअर। तो ये जो साबुत वाली तुअर आती है वो हमें चाहिए। ये आपको किसी भी ग्रोसरी स्टोर या फिर मॉल में इजीली मिल जाएगी। तो ये देखिए, ये तुअर कुछ इस तरह की दिखती है। अच्छे से देख लीजिए ताकि जब भी आप लेने जाओ आपको आसानी रहे। तो ये तुअर यहाँ पे मैंने ली है तीन कप। आपके घर में कितने मेंबर हैं उसके अकॉर्डिंग आप इसकी क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हो। मैं यहाँ पे चार से पाँच लोगों के लिए बना रही हूँ, तो इतनी क्वांटिटी इनफ है। इतने में चार से पाँच लोग आराम से इसे खा सकते हैं। तो आपके घर में कितने मेंबर्स हैं उस हिसाब से आप इसकी क्वांटिटी ले सकते हो। तो मैंने जिस तरह बताया आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कितनी क्वांटिटी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने तुअर को अच्छे से वॉश कर लिया है। तीन से चार बार इसे अच्छे से वॉश कर लेना है। और अब इसमें डालेंगे पानी। तो पानी यहाँ पे हमें दो से तीन ग्लास चाहिए। तुअर अच्छे से डूब जानी चाहिए और उसके ऊपर अच्छा खासा पानी होना चाहिए, क्योंकि तुअर जब फूलेगी तब उसकी क्वांटिटी डबल हो जाएगी। अगर पानी कम होगा तो तुअर अच्छे से भीगेगी नहीं और उसे पकने में बहुत टाइम लगेगा। तो पानी अच्छा खासा डालना है हमें और इसे हमें सात से आठ घंटे तक भीगने के लिए छोड़ देना है। तो ये देखिए सात से आठ घंटे हो चुके हैं, शाम हो चुकी है और मैं आ गई हूँ किचन में। तो चलिए इसे मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमने कितना सारा पानी डाला था और ऊपर थोड़ा सा ही पानी दिख रहा है और ये तुअर फूल के डबल हो गई है। तो अब इसके अंदर डालेंगे नमक। तो यहाँ पे नमक मैंने डेढ़ चम्मच डाला है। अब कुकर का ढक्कन लगा देंगे और पाँच से छः विसल आने तक इसे बॉईल कर देंगे। अगर आपको लगे कि कच्ची रह गई है तो आप थोड़ा सा पानी और ऐड करके एक दो विसल और लगा सकते हो। तो चलिए तुअर बॉईल हो रही है, तब तक हम बाकी का काम कर लेते हैं। तुअर टोठा बनाने में बहुत सारा सामान लगता है। तो ये देखिए सब मैं लेके आ गई थी मार्केट से, लेकिन बाहर ही रह गया था तो मैं लेके आ गई किचन में। हमारे यहाँ तुअर टोठा के साथ जलेबी खाई जाती है। तो मैंने देखा कि दुकान पर एकदम गर्मा गर्म जलेबी बन रही थी तो मैं लेके आ गई। और ये देखिए कितनी मस्त लग रही है। मेरे मुंह में तो पानी आने लगा था, तो मुझसे तो कंट्रोल ही नहीं हुआ, मैंने तो खाना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि मुझे जलेबी बहुत ही पसंद है। और अगर आपको भी पसंद है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब लहसुन को साफ़ कर लेते हैं। लहसुन के ऊपर बहुत मिट्टी और धूल होती है, तो इसे अच्छे से साफ़ करना बहुत ही ज़रूरी है। तो दो से तीन बार लहसुन को अच्छे से पानी से वॉश कर लें। यहाँ पर मैंने 300 ग्राम लहसुन लिया है, क्योंकि मैंने 300 ग्राम तुअर ली है।
तो आप जितनी भी तुअर लें, उतना बराबर आप लहसुन लें। हमें यहाँ पे तुअर और लहसुन की क्वांटिटी सेम लेनी है, क्योंकि दोनों की क्वांटिटी सेम होगी, तभी ये डिश का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो अब टमाटर ले लेते हैं और उसे भी अच्छे से धो लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच टमाटर लिए हैं और अच्छे से धो लिए हैं। तो चलिए ये सब लेके चलते हैं हॉल में, क्योंकि इसकी प्रिपरेशन में बहुत टाइम लगता है। मैं यहाँ पे खड़े खड़े अकेले बनाऊँगी तो थक भी जाऊँगी और बोर भी हो जाऊँगी। तो सब मिलके करेंगे तो बहुत मज़ा भी आएगा और ये हमारा जो काम है वो फटाफट से हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने सब कुछ निकाल लिया है जो जो हमें चाहिए और अब हम सब मिलके इसकी प्रिपरेशन करेंगे। तो यहाँ पे मैं जो लहसुन है वो दे रही हूँ मेरे हस्बैंड को तो वो अच्छे से काट लेंगे, वो एकदम बारीक काटते हैं तो मैंने ये काम उन्हें दे दिया है और बाकी का काम मैं और मेरे बच्चे कर लेंगे। तो चलिए इन दोनों को भी काम पे लगा देते हैं। वैसे तो इन दोनों को ये सब काम बिल्कुल भी पसंद नहीं है, लेकिन आज जो डिश बन रही है इन दोनों की फेवरेट डिश है, इसीलिए क्रिशा और रुद्र भी बैठ गए हैं हेल्प करवाने के लिए। इस तरह सब साथ में मिलके काम करते हैं तो काम जल्दी जल्दी तो हो ही जाता है, लेकिन मज़ा भी बहुत आता है। तो सब अपना अपना काम लेके बैठ गए हैं। क्रिशा अनार के दाने निकाल रही है और रुद्र को मैंने दे दिए है अंगूर डाली में से निकालने के लिए। और मैं यहाँ पे कट कर रही हूँ मिर्ची। तो यहाँ पे अदरक, मिर्च, लहसुन, प्याज, टमाटर, फ्रूट्स, बहुत सारी चीज़ें लगती हैं इस रेसिपी में, इसीलिए ये डिश टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगती है। इसे बनाने में थोड़ी सी मेहनत लगती है, लेकिन मेहनत का फल हमेशा मीठा ही होता है। तो मीठा फल खाना है तो थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो ऑलमोस्ट सारी प्रिपरेशन हो चुकी है और मैं चलती हूँ किचन की ओर। अब किचन में जाके जो बाकी प्रिपरेशन है वो ख़त्म कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम प्याज को चॉप कर लेंगे। यहाँ पे मैंने तीन से चार प्याज लिए हैं और इन्हें चॉपर में चॉप कर लिया है। इन्हें हमें इस तरह बारीक चॉप करना है। तो प्याज चॉप हो गए हैं और अब मैंने ले लिए हैं टमाटर। तो टमाटर मैंने ले लिए थे पाँच और इन्हें भी हम चॉपर में चॉप कर लेंगे। एकदम उसके प्योरे नहीं बनाएंगे, लेकिन इस तरह चॉप कर लेना है। और अब हम चॉप कर लेंगे अदरक और मिर्च। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार मिर्च ली है, हरी मिर्च ली है और छोटा टुकड़ा अदरक का ले लिया है और उसे क्रश कर लिया है। इसमें मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है, इसे ऐसे ही ड्राई क्रश करना है। आप इसे कूट के भी ले सकते हो। तो चलिए अब आ गए हमारे शेफ़, तो ये बनाएंगे तुअर टोठा। तुअर टोठा बनाने के लिए हमें तेल बहुत ही क्वांटिटी में चाहिए, लगभग 300 ml जितना इसमें तेल चाहिए। तो यहाँ पे हमें तुअर, लहसुन और तेल तीनों की मात्रा सेम रखनी होगी। तो यहाँ पे तेल को गर्म करने के लिए रख दिया है। तेल गर्म हो रहा है तब तक हम चेक कर लेते हैं कि तुअर अच्छे से पकी है कि नहीं। तो ये देखिए इस तरह इजीली प्रेस हो जानी चाहिए। तुअर बिल्कुल भी कच्ची नहीं रहनी चाहिए। अगर आपको लगे कि तुअर कच्ची रह गई है, अच्छे से प्रेस नहीं हो रही है, तो एक दो विसल और लगा लीजिए। अगर कुकर में पानी कम है तो थोड़ा सा पानी ऐड कीजिए और उसे फिर से बॉईल कर लीजिए। तो चलिए अब ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है तो इसके अंदर डाल दिया है लहसुन। लहसुन को हमें थोड़ी देर पकने देना होगा क्योंकि लहसुन को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इसे पाँच से सात मिनट तक हम एकदम लो फ्लेम पे पकने देंगे।
जब लहसुन अच्छे से पक जाए तो इसके अंदर डालेंगे खड़े मसाले। एक्चुअली खड़े मसाले पहले डालने होते हैं, लेकिन हम भूल गए थे तो हम बाद में ऐड कर रहे हैं। अगर आप बना रहे हो तो पहले खड़े मसाले ऐड करें, बाद में लहसुन। तो यहाँ पे खड़े मसालों में हमें चाहिए एक तेज पत्ता, दो लाल सूखी मिर्च और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब यहाँ पे पाँच से सात मिनट हो चुके हैं, लहसुन भी अच्छे से पक गया है तो इसके अंदर ऐड करेंगे हरी मिर्च और अदरक की पेस्ट। इसे भी हमें एक दो मिनट पकने देना है। उसके बाद इसके अंदर ऐड करेंगे प्याज। तो प्याज को हमें तीन से चार मिनट पकाना है और प्याज अच्छे से पक जाए, गोल्डन ब्राउन हो जाए, फिर इसके अंदर कर देंगे सारे मसाले। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है, टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट और दो चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच हल्दी। और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। एक दो मिनट पका लेंगे, फिर इसके अंदर ऐड करेंगे आधा ग्लास पानी। पानी उबलने लगे और थोड़ा सा रेड्यूस हो जाए, फिर उसके अंदर डालेंगे टमाटर। तो टमाटर डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसे पाँच मिनट हम उबलने देंगे। पाँच मिनट के बाद हम टेस्ट करेंगे कि कोई मसाला हमें कम पड़ रहा है कि नहीं, उसे टेस्ट करके चेक करना है। तो यहाँ पे मेरे हस्बैंड को थोड़ा सा नमक कम लग रहा था, लेकिन जो तुअर है उसमें थोड़ा सा नमक ज़्यादा हो गया था, तो उसका बैलेंस हो जाए इसीलिए हमने इसके अंदर नमक ऐड नहीं किया है। तो अब इसके अंदर ऐड कर देंगे तुअर जो हमने पहले से बॉईल करके रखी है। तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एकदम लो फ्लेम पे इसे छोड़ देंगे जब तक कि इसमें से तेल ना छूटने लगे। जब तेल छूटने लगे फिर इसके अंदर ऐड करेंगे गुड़। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच गुड़ लिया है। अगर आपको मीठा नहीं पसंद है तो आप गुड़ को स्किप कर सकते हो, लेकिन ये जो तुअर टोटा है वो खट्टा मीठा ही अच्छा लगता है, तो गुड़ डालेंगे तो बहुत ही बढ़िया लगेगा। गुड़ का पानी छूटने लगे, अच्छे से गुड़ मेल्ट हो जाए, फिर इसके अंदर ऐड करेंगे दो चम्मच नींबू का रस और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब इसे ढककर हम पकने देंगे, एकदम लो फ्लेम पे पकने देंगे दो से तीन मिनट के लिए और फिर गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। तुअर टोटा ऑलमोस्ट रेडी होने को आया है, तो अब ब्रेड सेक लेते हैं। इसके साथ ब्रेड बहुत ही अच्छी लगती है, आप तेल के साथ भी सेक सकते हो और बटर के साथ भी। तो हमारे घर में सबको अलग अलग पसंद है, किसी को तेल वाली ब्रेड पसंद है तो किसी को बटर वाली। तो मैं दोनों तरह की ब्रेड यहाँ पे सेक रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने पहले तेल वाली सेक ली और अब बटर वाली। ब्रेड को हमें मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है। इस तरह की ब्रेड इसके साथ बहुत ही अच्छी लगती है, थोड़ी सी क्रिस्पी, थोड़ी सी सॉफ्ट। तो इस तरह मैंने सारी ब्रेड को सेक लिया है। तो ये देखिए ब्रेड का काम भी ख़त्म हो चुका है और अब हम टोठा को भी फाइनल टच दे देते हैं। तो ये देखिए सारा तेल छूट के बाहर आ गया है और ये जो हमने गुड़ डाला था उससे भी अच्छा पानी छूटा है, तो एकदम रसादार हमारा तुअर टोठा बनके रेडी हो चुका है। और अब उसके अंदर डाल देंगे फ्रूट्स। तो ऊपर से सारे फ्रूट्स डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये देखिए तुअर टोठा एकदम रेडी है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। तो सारा सामान लेके चले जाते हैं फिर से हॉल में। हमारे पास डाइनिंग टेबल है, लेकिन हमें यहाँ पे नीचे बैठ के ही खाना बहुत ही पसंद है।
तो ये सब सामान हम लेके आ गए हैं, बच्चे भी मेरी हेल्प कर रहे हैं, सारा सामान आ चुका है और हम बैठ गए हैं हमारा फूड एंजॉय करने के लिए। तो आज हम सब मिलके करेंगे तुअर टोटा पार्टी। चलिए मैं फटाफट से सबको सर्व कर लेती हूँ। तो इस तरह प्लेट में थोड़ा सा तुअर टोटा निकालेंगे, जलेबी रख देंगे, ब्रेड रख देंगे और ऊपर से सेव। प्लेट हमारी रेडी हो चुकी है। तो चलिए अब इसके ऊपर टूट पड़ते हैं। तो आपको आज की ये recipe कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा। आप भी घर पे ये recipe बनाइए और ट्राई कीजिए, बहुत ही बढ़िया बनेगी, बहुत ही मज़ा आएगा। ओके, तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।